नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ व्रत में खाई जाने वाली Sabudana की thalipeeth। ये इतनी मज़ेदार लगती है ना, और साथ में इसके साथ ये बढ़िया सी व्रत में खाई जाने वाली चटनी भी बताऊंगी। अभी सावन का महीना चल रहा है या कोई भी अभी जन्माष्टमी आएगी तब भी आप व्रत रखोगे तब भी आप ये बना सकते हो। तो सबसे पहले उसके लिए चाहिए हमें Sabudana। एक कप मैंने Sabudana ले लिए हैं। दो से तीन पानी से इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और ये पानी हम निकाल लेंगे। इसके अंदर हम बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, बस Sabudana के ऊपर तक आना चाहिए इतना ही। अब इसे ढककर हम छः से सात घंटे या फिर रात भर तक भिगो के रख देंगे। जितना आप अच्छे से, जितनी देर आप इसे भिगोगे ना, उतनी ही अच्छे आपके Sabudana फूलेंगे और खिले खिले बनेंगे। तो खिले खिले बनाने के लिए जैसे कि मैंने आपको कहा, पानी बस थोड़ा सा ऊपर तक ही डालना। अब एक मिक्सर जार में एक बड़ा चम्मच कच्ची मूंगफली और एक चम्मच सफ़ेद तिल को दरदरा पीस लेना। और ये जो बाउल में खिले खिले Sabudana है, इसके अंदर ये दरदरा पिसा हुआ डालकर चुटकी भर भुना जीरा पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, स्वाद के अनुसार व्रत में खाने वाला नमक, दो बारीक कटी हरी मिर्ची और आधा नींबू का रस। काफ़ी चटपटा स्वाद आता है इससे। ताज़े धनिया के पत्ते बारीक काट कर डालना। और यहाँ पर मैंने ले लिए थे पाँच से छः उबले हुए आलू, जिसे मैंने छील लिया है। ये छोटे आलू है इसलिए मैंने ज़्यादा लिए हैं। अगर बड़े आलू है, साइज़ आपकी बड़ी है तो आप तीन से चार ही लेना। बस आलू को अच्छे से मसल कर इसके अंदर डाल देना और इस तरह से मिलाते जाना। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो Sabudana ना, जितनी अच्छी तरह आप भिगोएगे और कम पानी में भिगोगे उतने ही वो खिले खिले बनेंगे। अब देखो अच्छे से मिला लिए, एक बड़ा सा बॉल ले लिया इसमें से मैंने, और यहाँ पर ना मैंने तवा गरम करने भी रख दिया है। अब एक चकला ले लिया और इस पर ना मैंने यहाँ पर एक साफ़ कपड़े को गीला कर लिया था, तो ये गीला कपड़ा हम चकले पर रख देंगे। जो बॉल बना के रखा था बीच में रखकर अपने हाथों की मदद से इसे इस तरह से फैलाते जाएंगे। देखिए एक thalipeeth है ना पतली होती है और उंगली पर थोड़ा सा पानी लगाकर इस तरह से होल कर लेंगे। होल किया जाता है thalipeeth बनाते हैं तो, और कपड़े की मदद से इसे निकाल लेंगे। तवा गर्म हो चुका है, थोड़ा सा तेल डालकर ये thalipeeth को इस तरह से रख देंगे तवे पर, और जैसे जैसे सेकते जाना इसे पलटते जाना और अच्छे से सेकते जाना है। बहुत ही आसानी से बन जाती है और कपड़े से का क्या होता है ना कि जल्दी से ही निकल भी जाएगी, ना ही टूटेगी ना ही कुछ होगा और आसानी से बन भी जाएगा। इसी तरह से मैंने ये सारी thalipeeth बना ली है। चटनी बनाने के लिए मिक्सर जार में एक बड़ा चम्मच कच्ची मूंगफली, एक चम्मच सफ़ेद तिल, चार हरी मिर्ची टुकड़ों में कटी हुई, आधा कप धनिया के ताज़े पत्ते और इसी के साथ में इसके अंदर दो बड़े चम्मच दही, व्रत में खाए जाने वाला स्वाद के अनुसार नमक और आधा नींबू का रस डालकर इसे ढककर पीस लेना है। पीसते समय अगर आपको लगता है कि पानी डालने की ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं, वरना इस तरह से ही रखना। गाढ़ी चटनी काफ़ी अच्छी लगती है thalipeeth के साथ। अब आप इसे व्रत में खाइए, आपको मज़ा ही आ जाएगा, सच बता रही हूँ। इतनी स्वाद वाली और झटपट से बन जाती है, तो ट्राई करना। और यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.